देखिए इसमें सबसे पहले हम लोगों को क्या देखना है भाई, तो अब हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे कि प्रीफिक्स और सफिक्स क्या होता है। देखिए हिंदी में प्रीफिक्स को कहते हैं हम लोग उपसर्ग, क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। सफिक्स को कहते हैं प्रत्यय। अब उपसर्ग और प्रत्यय के माध्यम से हम आपको हिंदी मीडियम के छात्रों को भी इसमें साथ में इंक्लूड करके लेके चलना चाह रहे हैं। इंग्लिश मीडियम के बच्चे इस बात को अच्छी तरीके से समझते हैं। देखिए उपसर्ग क्या होता है? वर्णों का ऐसा समूह, अक्षरों का ऐसा समूह जो किसी शब्द के बिगिनिंग में, जैसे ये एक वर्ड है, ये इसके बिगिनिंग में यहाँ से आके अटैच हो गया, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? इसको हम लोग कहेंगे उपसर्ग। इसी को इंग्लिश में कहते हैं हम लोग प्रीफिक्स। जैसे यहाँ पे हिंदी का एक वर्ड लिखा हुआ है मान, म में आ की मात्रा और न, नल वाला ना, मान, और यहाँ पे लगा दी अप, तो अब ये क्या बन गया? अब ये बन गया अपमान। तो ये अप क्या था? अब था आपका प्रीफिक्स अर्थात उपसर्ग। बात समझ में आई? इंग्लिश में भी आपको समझाएंगे। तो यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको बिल्कुल नया सब कुछ सीखने को, जानने को, समझने को मिलेगा। ठीक है, तो पूरे नए एनर्जी के साथ, फुल ऑफ एनर्जी के साथ यहाँ पे हम सबको काम करना है, पूरे जोशो खरोश के साथ अपनी एसएससी की तैयारी करनी है और पहले अटेम्प्ट में ही एसएससी को क्रैक करके आना है। ऐसा हम सबों को खुद से वादा करना है, किसी दूसरे से नहीं कि तुम्हारी कसम तुम्हारा कसम, ये सब फर्जी बात है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। दूसरी बात सफिक्स सीखें तो मान लीजिए कि सफिक्स क्या है। जैसे कोई एक वर्ड आप ले लीजिए, जैसे आप एक वर्ड लेते हैं, हम यहाँ पे, हम एक वर्ड यहाँ पे लेते हैं एबल, हम एक वर्ड यहाँ पे लेते हैं एबल। देखिए ये A B L E able, ठीक है। इसके बिगिनिंग में यदि हम यू एन अन लगा दें तो ये यू एन अन क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा हमारा प्रीफिक्स, ठीक है। लेकिन यदि इसके लास्ट में हम यहाँ पे डी लगा दिए, ये क्या लगा दिए हम? डी लगा दिए, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? इसी को हम लोग कहेंगे सफिक्स। क्या कहेंगे? सफिक्स। और ये सब के सब जितने आपको सामने दिखाई दे रहे हैं ये सारे के सारे हैं सफिक्स। सफिक्स कहाँ लगता है? किसी भी वर्ड के एंडिंग में। जैसे मान लीजिए ये एक वर्ड है और इधर से यहाँ के लग गया, ये एक वर्ड है इधर से यहाँ के लग गया, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? इसी को बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे? इसी को बोलेंगे सफिक्स। हिंदी में बोलते हैं इसी को हम लोग प्रत्यय। क्या बोलते हैं? प्रत्यय बोलते हैं। ठीक है, डाउट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब noun को पहचानेंगे कैसे, इसकी चर्चा करें तो noun को पहचानने का तरीका है, यहाँ पे जितने वर्ड दिखाई दे रहे हैं ये सब के सब हैं सफिक्स। क्या है? सब के सब हैं सफिक्स, अर्थात ये किसी वर्ड के एंडिंग में आपको दिखाई पड़ेंगे। कहाँ दिखाई देंगे? ये किसी वर्ड के एंडिंग में आपको दिखाई देंगे। और चूंकि ये एंडिंग में अटैच होता है इसीलिए यहाँ पे देखिए आपको डैश का यूज़ किया हुआ दिखाई पड़ रहा है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब चलिए इनको हम लोग यूज़ करके सीखें। अब इनका क्या यूज है भाई, तो इसको ज़रा गौर फरमाइए आप, इस पे ज़रा आप ध्यान दीजिए कैसे आप इसका यूज़ करके noun को पहचानेंगे। यदि किसी भी शब्द के अंत में आप ध्यान से सुनिए पूरे कंसंट्रेशन के साथ, और फिर इसको पहले सुन लीजिए, समझ लीजिए, और बाद में आप इसको कॉपी में नोट कर लीजिएगा। ठीक है, बाद में ज़रूर से इसको कॉपी में नोट कर लेना भाई, इसका एक कॉपी बना लेना, एसएससी का अलग-अलग कॉपी बना लेना हर एक सब्जेक्ट का।
ठीक है, केवल वीडियो देखने से काम नहीं आएगा, एक से ज़्यादा बार आपको वीडियो देखना पड़ सकता है। हमारी वीडियो तो आपको एक से ज़्यादा बार देखनी ही पड़ेगी। क्यों देखनी पड़ेगी भाई? एक तो इंग्लिश घनचक्कर सब्जेक्ट, जिसके नाम से बच्चे दहशत में रहते हैं, इंग्लिश समझ में नहीं आएगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, देखिए कहावत है कि बेवफा को भी वफा बनाया जा सकता है, बशर्ते आपके अंदर दम होना चाहिए, आप में जोश होना चाहिए, आप में जुनून होना चाहिए। तो ऐसे ही जोश और जुनून के साथ इस इंग्लिश जैसे बेवफा सब्जेक्ट को हम लोग वफा बनाएंगे। ठीक है, आइए तो यहाँ पे शुरू करते हैं। ये देखिए मेंट, तो मेंट क्या है भाई? ये सब किसी भी वर्ड के एंड में पाए जाए तो वो वर्ड क्या होगा? noun कहलाएगा। क्या कहलाएगा? noun कहलाएगा। क्या कहलाएगा? noun. जैसे किसी वर्ड के लास्ट में यदि मेंट लगा हो, क्या लगा हो? यदि किसी भी शब्द के लास्ट में मेंट लगा हो, नेस लगा हो, सी ई लगा हो, टी वाई लगा हो, आई ओ एन लगा हो, डॉम हो, टी एच हो, एज हो, हुड हो, ठीक है, सिप लगा हो जो आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, आर वाई लगा हो, I S M लगा हो, S H I P SIP लगा हो, ठीक है, यू आर ई लगा हो, तो ये सारे के सारे वर्ड क्या होंगे? ये सारे के सारे वर्ड होंगे noun. क्या होंगे? noun होंगे। इनके अलावा भी noun को पहचानने के कई ऑप्शंस हैं, कई तरीके हैं। तो शुरुआत हम लोग करते हैं यहाँ से। अब आइए, ये केवल कहने की बातें हुई, कहने से कुछ होता नहीं है दोस्तों, इसके लिए हम लोगों को प्रैक्टिस करना पड़ता है, क्योंकि practice makes a man perfect. ठीक है, जब तक अभ्यास नहीं किया जाता है तब तक कोई काम होता नहीं। जैसे तलवार, तलवार आप खरीद के लाइए, आप उससे किसी का मर्डर नहीं कर सकते जब तक उसको शार्प नहीं किया जाएगा। तो जब तक तलवार को, धार को, जब तक तलवार का जो एज होता है उसको शार्प नहीं किया जाएगा तब तक वो किसी काम का नहीं होता। ठीक है, तो आइए हम लोग इसको शार्प करना यहाँ पे शुरू करते हैं, तभी किसी का मर्डर हो सकता है, तभी हम अपना बदला ले सकते हैं, सफलता हासिल कर सकते हैं। आइए तो एग्जाम्पल हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। मेंट का एग्जाम्पल लिखिए, डेवलपमेंट, मेंट का एग्जाम्पल हम लोग लिखते चले, डेवलपमेंट, इंप्रूवमेंट, मेंट का लिखते हैं हम यहाँ पे ऊपर में development, development, improvement, development, development के बाद यहाँ लिखते हैं हम इम्प्रूवमेंट। ठीक है, डेवलपमेंट, इंप्रूवमेंट, करेक्ट। नेक्स्ट आगे बढ़े, नेक्स्ट का, नेक्स्ट का देखिए काइंडनेस, काइंडनेस। और आप शक्तिमान सीरियल देखे होंगे, उसमें एक डायलॉग आता है, जब किल्विस आता है तो क्या बोलता है, अंधेरा कायम रहे। ठीक है, तो आइए अंधेरा को हम लोग भी यहाँ पे कायम करते हैं। इसके लिए हम लोग यूज करते हैं डार्कनेस। क्या यूज करेंगे? डार्कनेस। ठीक है, अपना एग्जाम्पल हो गया। सी का एग्जाम्पल ले लें, सी का एग्जाम्पल क्या होगा भाई? तो एडवाइस। क्या हो गया? एडवाइस। ये देखिए राइस, ये सब के सब क्या है? सी वाले हैं। ऐसे बहुत सारे वर्ड आपको मिलेंगे।
टी वाई में ले लें enmity, E N M I T Y, enmity का मतलब क्या होता है? शत्रुता या दुश्मनी, शत्रुता या दुश्मनी। ये देखिए अमीटी यूनिवर्सिटी, आप में से कुछ बच्चे जरूर जानते होंगे अमीटी। अमीटी का मतलब भी क्या है? देखिए उसके लास्ट में क्या लगा है? टी वाई लगा है। टी वाई लगा मतलब ये भी क्या है? ये भी noun है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, I O N information, information, nation, और भी ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जो सब के सब जिसके लास्ट में आई ओ एन लगा हो, ये सब के सब क्या होंगे? तो ये सब के सब कहलाएंगे noun, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, डॉम। डॉम का क्या ले ले भाई? तो ये ले लेते हैं एग्जाम्पल फ्रीडम। डॉम का हो गया फ्रीडम, और क्या हो गया भाई? Kingdom, freedom, kingdom, etcetera. Next hood का ले लें, चाइल्डहुड, ठीक है। फिर होता है girlhood, boyhood, motherhood, studenthood, teacherhood. TH का ले लीजिए हेल्थ, वेल्थ, ठीक है। एज का ले लें हम लोग, एज का डैमेज, ठीक है, four as. Next R Y का ले लें, I S M का ले लें। I S M का लिखे हम लोग, I S M के लिए हम इधर लिखते हैं क्योंकि नीचे जब लिखेंगे तो थोड़ी सी राइटिंग वहाँ पे छूटती है, ठीक है। चलिए आर वाई से शुरू करते हैं, एडवाइजरी, एडवाइजरी, ठीक है, एडवाइजरी। ये देखिए राई, डब्ल्यू आर वाई, राई, ठीक है। नेक्स्ट I S M पे आते हैं। I S M का euphemism, E U P H E M I S M, euphemism, ठीक है, यूफेमिज्म। और भी ऐसे बहुत सारे वर्ड एटसेट्रा। इनके अलावा भी कुछ वर्ड हैं, जैसे कि हम आपको थोड़ी देर पहले बता रहे थे यू आर ई लगा हो, एस एच I P लगा हो, तो इसके लिए हम लोग चलते हैं अपने अगले पेज में। जैसे देखिए यदि किसी वर्ड के लास्ट में ये सब के सब क्या है, सफिक्स है। यदि किसी वर्ड के लास्ट में आपको यू आर ई मिले, जैसे फेलियर मिले, जैसे फेलियर, सीजर, ठीक है, सीजर मतलब कैंची नहीं, सीजर जब्ती वाला, ठीक है, ए सी आई जेड वाला, ठीक है, फेलियर। तो ये सब के सब क्या होंगे, ये सब के सब कहलाएंगे noun. क्या कहलाएंगे? ये सब के सब कहलाएंगे noun. नेक्स्ट आगे बढ़े, इसके आगे अब इसके अलावा आप देखिए और एक वर्ड आपको दिखाई देगा, ये सिप, ये भी क्या है, सफिक्स है। ये यदि किसी वर्ड के लास्ट में लगा हो तो वो क्या होगा, वो भी होगा noun. जैसे रिलेशनशिप, जैसे रिलेशनशिप, ठीक है, बात समझ में, रिलेशनशिप, फ्रेंडशिप, लीडरशिप वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत सारे वर्ड। अब ये तो हो गई बात कि ठीक है सर, यहाँ पे हम लोगों ने सीख लिया, यहाँ पे हम लोगों ने समझ लिया, लेकिन क्या केवल इतने से मेरा काम चल जाएगा? बिल्कुल नहीं चलेगा। इनके अलावा भी आपको और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखने हैं, जैसा कि हमने इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था।
तो अब वो कौन से कॉन्सेप्ट हैं? अब देखिए ये सारे कॉन्सेप्ट जो अभी हम आपको यहाँ पे सिखा रहे हैं, ये केवल एक बार देखने से नहीं होगा, इसको आपको बार बार रिवाइज करना होगा, रटने से नहीं होगा। रटने से इंग्लिश इंप्रूव नहीं हो सकती, आपको बार बार रिवाइज करना होगा। देखिए रटना एक अलग शब्द है और रिवाइज करना एक अलग शब्द है, दोनों में बहुत अंतर है। बात समझ में आ रही है? तो आपको रटने के लिए कुछ भी ज़रूरी नहीं है, कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली केवल चीज़ों को अगेन एंड अगेन आप रिवाइज करते रहिए, एकदम कूल माइंड होके कंसंट्रेशन के साथ, क्योंकि आपके एग्जाम में कहीं आपसे ये ओरल में नहीं पूछा जाता, वर्बली आपसे कहीं पूछा नहीं जाता है। आपका इंटरव्यू जो भी होता है, जैसे सीजीएल में कुछ पोस्ट के लिए इंटरव्यू होता है, ठीक है, कुछ इंटरव्यू वाले पोस्ट होते हैं, कुछ नॉन इंटरव्यू वाले होते हैं, ठीक है, बाकी किसी में इंटरव्यू नहीं होता, ठीक है। तो सिलेक्शन पेज टेन में और नाइन में कुछ ऐसे पद हैं जहाँ पे इंटरव्यू होता है, बाकी किसी में नहीं होता। तो जिसमें इंटरव्यू होता है, जिसमें नहीं होता, जिसमें नहीं होता उसमें तो खैर पूछने की कोई बात ही नहीं है। जिसमें इंटरव्यू होता भी है उसमें भी ऐसे ग्रामर के या इंग्लिश के किसी भी कॉन्सेप्ट को आपसे पूछा नहीं जाता। तो do more and more practice, more and more practice, more and more practice, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करके हम लोग इन चीज़ों को इम्प्रूव करेंगे। इसके लिए करना क्या है, एक रफ कॉपी लेना है, उसमें इसको बैठ के लिखते रहना है, बार बार लिखते रहना है, बार बार लिखते रहना है, या, या तो लिख के आप इसको बार बार लिख करके प्रैक्टिस करके आप इसको इम्प्रूव कर ले, या दूसरा तरीका जो अभी थोड़ी देर पहले हम आपको थोड़ी देर के बाद अभी हम आपको जो भी सिखाए हैं, तो थोड़ी देर के बाद इंग्लिश न्यूज़पेपर के एडिटोरियल, द हिंदू का एडिटोरियल हमने लिया है, उस एडिटोरियल के माध्यम से हमने अभी आपको जितनी भी चीज़ें सिखाई है उसको वहाँ पे प्रैक्टिकल करा के दिखाएंगे। तो ये दो तरीके, या तो पेन पेपर पे आप लेके बार बार अगेन एंड अगेन यूज़ करके उसको इम्प्रूव कर लीजिए, या जिस तरीके से न्यूज़पेपर का यूज़ करके हम बता रहे हैं इस तरीके से न्यूज़पेपर ही नहीं, कोई भी नोवेल हो, मैगजीन हो, या आपके एग्ज़ाम में पूछा गया कोई भी क्वेश्चन हो, वहाँ पे भी आप इन चीज़ों का यूज़ कर करके कर करके खुद को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। ये वही बात है जैसे मैथ आप बनाते हैं, तो मैथ आप बनाते हैं, मैथ में कोई भी ट्रिक या फार्मूला आप सीखते हैं तो केवल सीखने से आप उसके क्वेश्चन को बनाना नहीं जान जाते हैं। सीखने के बाद क्वेश्चन पे बार बार अप्लाई करना होता है, बार बार अप्लाई करना होता है, अनेकों क्वेश्चन उस कॉन्सेप्ट को यूज़ करके बनाने होते हैं, तब जाके वो कॉन्सेप्ट आपका अपना होता है। ऐसा ही काम यहाँ भी करना होता है। ठीक है, चलिए अब इनके अलावा जो कॉन्सेप्ट है उनको हम आपको सिखाना शुरू करते हैं, तो ध्यान से उसको भी सीखते चलिए। देखिए अगला कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं, एपोस्ट्रोफी एस। एपोस्ट्रोफी एस को आप बचपन से जानते हैं, ठीक है। एपोस्ट्रोफी एस वाले बहुत सारे वर्ड भी आप यूज़ करते आए हैं, लेकिन हम लोग इस कॉन्सेप्ट को जानते नहीं। क्या कॉन्सेप्ट है सीखिए। एपोस्ट्रोफी एस के पहले इधर noun आएगा, एपोस्ट्रोफी एस के बाद इधर noun आएगा, ये फिक्स है, हमेशा ऐसा ही होगा, ये बदलने वाला नहीं है। मतलब एपोस्ट्रोफी एस के ठीक पहले जो वर्ड लिखा होगा वो वर्ड भी होगा noun, एपोस्ट्रोफी एस के ठीक बाद जो वर्ड आएगा वो वर्ड भी होगा noun. बात समझ में आ गई? आगे बढ़ें। जैसे एक एग्जाम्पल ले लें, हम लोग बचपन से पढ़े हैं ऐसा राम्स ब्रदर, आप याद कीजिए राम्स, राम्स ब्रदर, हम लोगों ने यहाँ पे बचपन से पढ़ा है राम्स ब्रदर। क्या पढ़ा है भाई? तो यहाँ पे हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है राम्स ब्रदर, ठीक है। क्या पढ़े हैं? राम्स ब्रदर पढ़े हैं। तो राम में यहाँ एपोस्ट्रोफी एस लगा देते थे और ये होता था आपका ब्रदर, ठीक है। अब यहाँ जरा ध्यान दीजिए, ये क्या है? तो ये है आपका एपोस्ट्रोफी एस, ये राम क्या है? noun है, ये proper noun है और ये common noun है, बट है तो noun, बट है तो noun. अब noun का डेफिनेशन भी आपको आगे चल के हम पढ़ाएंगे। थोड़ा बहुत आप noun तो पहचानना जानते ही हैं और जितना आप जानते हैं उसी के आधार पे आपको यहाँ पे काम ले लेना है। और जो आप नहीं भी जानते हैं वो इन सारे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके आप बता सकते हैं, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बताएंगे कि सर ये वर्ड जो है ये noun है। देखिए कॉन्फिडेंस, अभी हमने एक वर्ड यूज़ किया, कॉन्फिडेंस के लास्ट में भी क्या लगा है? सी ई लगा है। और जैसे ही किसी वर्ड के लास्ट में सी लगा हो तो वो क्या हो गया? वो हो गया आपका noun, ठीक है। चलिए, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ों को हम लोग सीखेंगे। तो ये था आपका एपोस्ट्रोफी का कॉन्सेप्ट। अगला कॉन्सेप्ट देखिए हम लोग, अगला कॉन्सेप्ट देखिए क्या है। कोई भी प्रीपोजिशन हो, ध्यान से इन सभी चीज़ों को आप समझते चलिए, क्योंकि ये चीज़ें आपको कहीं जल्दी मिलती नहीं है। इस तरीके से जितना डिटेल में आप पढ़ रहे हैं इतने डिटेल में आपको चीज़ें जल्दी मिलती नहीं है। और जल्दी क्या, हमें लगता है शायद ही कहीं अवेलेबल भी हो। तो आगे देखते हैं हम लोग, प्रीपोजिशन के राइट साइड में भी noun आता है, प्रीपोजिशन के लेफ्ट साइड में भी noun आता है। अर्थात किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे noun आता है। प्रीपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे noun आता है, ठीक है। देखिए हम जितने भी चीज़ें आपको बता रहे हैं ये चीज़ें आपके ग्रामर में अप्लाई तो होती हैं, आपके एग्जाम में तो आती ही हैं। इनके अलावा आप चाहे बॉलीवुड का या आप अपने स्टेट का, जहां कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं, पूरे पैन इंडिया लेवल पे, ठीक है, पूरे भारतवर्ष में आप चाहे जहां कहीं से भी बिलोंग करते हैं, वहां पे आपके लोकल स्टेट का जो लोकल भाषा हो, क्षेत्रीय भाषा में भी जो गाने आते हैं, फिल्में आती हैं, वहाँ भी आप इन चीज़ों को देख सकते हैं। आप हॉलीवुड में भी इन चीज़ों को देख सकते हैं जो हम आपको बता रहे हैं। ये चीज़ें आपको सभी जगहों पे अप्लाई होती हुई नज़र आएंगी। अब इसका भी हम लोग देख ले एग्जाम्पल। अब जैसे इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं, demand of, demand of product. अब यहाँ जरा देखिए, ये ऑफ क्या है? प्रीपोजिशन है। अब आप में से कुछ बच्चों के साथ हो सकता है, कुछ एक बच्चों के साथ, कुछ बच्चों के साथ यहाँ पे भी दिक्कत आ सकती है कि सर हम तो जानते ही नहीं कि प्रीपोजिशन कौन-कौन सा है। तो थोड़ा बहुत आप यहाँ पे सोचने समझने का प्रयास कीजिए।
या मान लीजिए कि हम कह रहे हैं इसलिए ये प्रेपोजिशन है, या तो थोड़ी बहुत आपको समझ होगी, नहीं हो तो अभी आप ये मान लीजिए कि ये एक प्रेपोजिशन है, ठीक है। हम आपको या आपको इस चैनल पे, COCO SSC चैनल पे जो आपको एसएससी के वीडियोस मिलेंगे, इंग्लिश के जो वीडियोस मिलेंगे, आप इसमें देखिएगा फिक्स प्रेपोजिशन का बहुत बड़ा लिस्ट आपको मिलेगा, उन सबों पे बेस्ड आपको क्वेश्चन भी मिलेंगे, ठीक है। फ्रेजल वर्ब, और आपको हम बताते चले कि आपके एसएससी एग्जाम में प्रेपोजिशन के क्वेश्चन ही आपके फिलर्स में आते हैं। मतलब ये कि फिल इन द ब्लैंक्स के चाहे जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएं, जैसे जनरली पांच क्वेश्चन आते हैं, तो अगर पांच क्वेश्चन है तो उस पांच क्वेश्चन में कम से कम तीन क्वेश्चन आपके प्रेपोजिशन कराता है। इतना इंपॉर्टेंट है ये। कॉमन एरर में भी आप देखेंगे कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। यदि आप मेंस में जाएंगे, सीजीएल मेंस की बात करें, टीयर टू की बात करें, तो वहाँ पे इसका रोल और ज़्यादा बड़ा होता चला जाता है, ठीक है। स्टेनोग्राफर की बात करें तो वहाँ पे और बड़ा होता चला जाता है। आइए यहाँ पे देखिए हम लोग ये ऑफ क्या है फिलहाल, मान लीजिए कि ये है प्रेपोजिशन। मान लीजिए अगर पहले से पता है देन ओके, नहीं पता है तो मान लीजिए कि ये प्रेपोजिशन है, ठीक है। अब ये प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के पहले ये डिमांड लिखा है, मतलब आप कह दीजिए कि ये क्या है, noun. एकदम ब्लाइंडली बोल दीजिए क्या है भाई, तो noun है, कोई डाउट नहीं है इसमें, ठीक है। अब प्रेपोजिशन के बाद यहाँ जो लिखा है ये भी क्या है, noun है। लेकिन प्रेपोजिशन के बाद, प्रीपोजिशन के बाद कभी-कभी आप देखेंगे कि यहाँ पे noun आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, कभी-कभी आपको यहाँ पे noun दिखाई नहीं पड़ेगा, कभी-कभी कुछ शब्दों के बाद आपको यहाँ पे noun दिखाई देगा, कभी-कभी आपको यहाँ पे noun दिखाई नहीं पड़ेगा, कभी-कभी आपको यहाँ पे दिखाई देगा वर्ब। और जो वर्ब यदि आपको दिखाई दे तो वो वर्ब रहेगा अपने फोर्थ फॉर्म में। फोर्थ फॉर्म का मतलब क्या है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा होगा। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में क्या लगा होगा, आईएनजी लगा हुआ आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक है। जैसे ये मान लीजिए डिमांड है, तो यहाँ पे किसी प्रेपोजिशन के बाद, जैसे मान लीजिए कोई प्रेपोजिशन ऑफ है, ठीक है, ऑफ के बाद यदि डिमांड लिखना हो तो हम डिमांड भी लिख सकते हैं, डिमांडिंग भी लिख सकते हैं। ये अलग कॉन्सेप्ट है जो हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। बात समझ में आई। अभी आप फिलहाल ये समझिए कि किसी प्रेपोजिशन के पहले noun आएगा, प्रेपोजिशन के बाद में क्या आएगा, तो प्रेपोजिशन के बाद में noun रहेगा, या कुछ शब्दों तुरंत बाद यदि noun ना मिले तो कुछ शब्दों के बाद मिलेगा, या फिर यदि कोई वर्ब आएगा तो वर्ब रहेगा अपने आईएनजी फॉर्म में। कौन से फॉर्म में रहेगा, आईएनजी फॉर्म में रहेगा। आप यदि केवल इस कॉन्सेप्ट को सीख लें तो इस कॉन्सेप्ट से ही न जाने कितने क्वेश्चन आपके एसएससी में, बैंक में और सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चाहे आपके स्टेट लेवल पे होने वाला कोई स्टेट लेवल का एग्ज़ाम ही क्यों ना हो, स्टेट एसएससी का एग्ज़ाम क्यों ना हो, उन सभी जगहों पे केवल इस कॉन्सेप्ट पर भी आप देखिएगा बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। आगे जब हम आपको प्रेपोजिशन टॉपिक पढ़ाएंगे तो वहाँ पर भी हम आपको इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करते हुए ढेर सारे क्वेश्चन बनवाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा, एपोस्ट्रोफी का कॉन्सेप्ट और प्रेपोजिशन का कॉन्सेप्ट। अब इसके आगे अभी और भी कई कॉन्सेप्ट हैं, उसको हम लोग आगे चलिए सीखना यहाँ पे शुरू करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट।